हेलो फ्रेंड्स, मेरे palm reading चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज उसी एपिसोड को आगे बढ़ाएँगे। एक एपिसोड मैंने बनाया था कि ऐसे कौन से योग हो हथेली पर जो आपको बता दे कि आप निश्चित करोड़पति या अरबपति बनोगे। वो एक एपिसोड में तो संभव था नहीं, उस एपिसोड में हमने बेसिक चीज़ों के विषय में चर्चा की थी। आज की जो वीडियो होगी वो उसी पे आधारित होगी, दूसरी एपिसोड होगी कि ऐसे कौन से चिन्ह होते हैं हथेली पर जो वाकई इंसान को बहुत ही पैसा देते हैं अपने जीवन काल में, बहुत ज़्यादा। तो इस वीडियो को पूरा देखें, बहुत ही रोचक जानकारी इस वीडियो के माध्यम से मिलने वाली है। और साथ साथ अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दे, कमेंट कर दे, सब्सक्राइब कर दे और लोगों को शेयर कर दे। चलिए शुरू करते हैं। तो सर्वप्रथम जो बेसिक चीज़ है वो क्या है कि आपकी ग्रहों की बेस वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आपकी ग्रहों की स्ट्रेंथ वो अच्छी होनी चाहिए आपकी हथेली पर, वो तो एक बेसिक चीज़ हो गया। अगर वो अच्छी नहीं रहेगी तो कहीं ना कहीं प्रॉब्लम आएगी लाइफ में, वो पहली चीज़ होगी। सेकंड वन अब आते हैं कि ऐसे कौन से चिन्ह बनते हैं। तो आप सभी जानते हैं कि भाग्य रेखा हथेली पर हो तो इंसान का जीवन कंफर्टेबिलिटी से बीतता है, और मनी वन से चला हुआ भाग्य रेखा शनि पर्वत तक जाने वाला फेट लाइन, सैटर्न रेखा, कुछ भी कह लो, ये बहुत ही उत्तम माना जाता है। पहला चीज़ आपने जान लिया। इसके उपरांत ऐसे कौन से चिन्ह होते हैं जो वाकई इंसान को बहुत ही पैसा देते हैं। सबसे प्रथम जो चिन्ह होता है वो आपके बनता है सूर्य पर्वत पर, वो बनता है आपकी सूर्य पर्वत पर फिश का शाइन। ये बहुत ही स्ट्रांग शाइन होता है, पैसे, नेम, फेम, अंतर्राष्ट्रीय ख्याति देने के लिए ये बेहतरीन साइन होता है। और इस सेगमेंट पे हमारे यूट्यूब पर रियल पाम पे बहुत सी ऐसे वीडियो हैं जो कि आप देख सकते हो जिस पे एग्जैक्टली मैं फिश बना है और वो बहुत ही पैसे अपने जीवन में कमाए हैं। पहला साइन तो ये हो गया। सेकेंड साइन क्या होता है कि फिश ही होता है वो आपके बनता है आपके सैटर्न माउंट पे, या शनि रेखा के साथ बन जाए या, या इंडिपेंडेंट होके सेपरेटली बन जाए। तो शनि रेखा के साथ बने तो रेखा कुछ ऐसे बनती है, अगर किसी के हथेली पर ऐसी शनि रेखा चले और यहीं से कर्व लेके यहाँ पर से ऐसी कुछ फिश की आकृति आपको फील हो जाए, बेहतरीन पैसा, मान सम्मान, प्रतिष्ठा देता है। चूँकि ये धन रेखा पे बना है तो ये सेवेंटी परसेंट पैसा ही देता है, नाम शोहरत तो देता ही देता है, लेकिन सेवेंटी परसेंट पैसा ही देता है, मतलब धन तो देता ही देता है, गारंटी है ये बात। दो साइन हो गया। तीसरी साइन क्या होती है आपकी? तीसरी साइन में फिश के ही होती है, वो आपके बन जाए जुपिटर माउंट पर। रेयरेस्ट साइन, रेयरेस्ट साइन है, बहुत ही कम केसेस में देखने को मिलता है, करोड़ में दो तीन परसेंट के पाम पे होगा जुपिटर माउंट पे बनने वाला फिश साइन। वो ज़्यादातर केसेस में नहीं ही देखा जाता है, जिसके हथेली पर वो बहुत अरबों खरबों, मतलब इतने पैसे उनके पास हैं, उसका काउंट नहीं किया जा सकता। लेकिन फिर बात आती है कि बेस, आप अपनी बेस को ज़रूर देखें। ये तो हो गई ये फिश साइन की बात। दूसरी कौन सी चिन्ह होती है?
दूसरी चिन्ह आपकी होती है, मैं आपको बताता हूँ एकदम क्लियर रूप से, आपकी मनी ट्रायंगल प्रॉपर रहे आपके हथेली पर, प्रॉपर, और साथ साथ आपकी भाग्य रेखा भी रहे आपके हथेली पर। और अगर इस कंडीशन में कोई रेखा बने आपके हथेली पर, यहाँ से एक भाग्य रेखा आपके सैटर्न तक चली गई, यहीं से निकल के मनी ट्रायंगल ऐसे बन जाए, बेहतरीन पैसा देती है, बहुत ज़्यादा। और दूसरी चीज़ क्या होगी, यहाँ पर केतु माउंट पे फिश बन जाए इस भाग्य रेखा के साथ, बहुत पैसा देती है। ऐसे इंसान बहुत पैसा कमाते हैं। और अगर आपकी बचपन से फेट लाइन एक्टिवेट है, इट मीन्स कि आपकी प्रारंभिक जो आप देखोगे ये प्रारंभ हुआ, यहाँ से आपकी फेट लाइन एकदम फिश के साथ कंटिन्यू बेसिस पे चल रही है, तो ऐसे इंसान गोल्ड स्पून लेके पैदा करते हैं, अपने जीवन गोल्ड स्पून लेके पैदा होते हैं और अपने जीवन काल में बहुत ज़्यादा पैसा बनाते हैं, गारंटी है। अब तीसरी चीज़ क्या होती है, अब मैं दिखाता हूँ आपको। चौथी चीज़, आपकी फेट लाइन तो कंपलसरी है, ये तो होनी ही चाहिए। उसके बाद क्या होती है, अब देखो बहुत से लोग पूछेंगे सर हमारी फेट लाइन तो यहीं से है, तो कोई बात नहीं, अब आप तकरीबन 23-24 वर्ष से ही आप आगे बढ़ोगे, उसके पहले कि आपकी लाइफ स्ट्रगल फेज में रहेगी। अब आपने देख लिया कि फेट लाइन आपकी एकदम सीधी रहे, अच्छी रहे, सुई की तरह पतली रहे। अब रेखाओं को देखो तो उसके स्ट्रेंथ को ज़रूर देखो, वो कैसी है, कि फॉर्मेशन स्टेज में है या फिर वो बन चुकी है या फिर कुछ ज़्यादा ही डार्क है। तो बहुत सी चीज़ें देखनी होती हैं। अच्छा वो होता है जैसी आपकी भाग्य रेखा सुई की तरह पतली हो, वैसे ही आपकी फिश की आकृति भी उतनी ही पतली हो, बहुत अच्छा फल देती है, बहुत ही अच्छा। अब देखो तो चौथा योग में बात कर रहा हूँ, तो आपकी जीवन रेखा पर कंटिन्यू बनने वाली प्रोग्रेस रेखा और साथ साथ आपकी फेट लाइन और सूर्य लाइन एक तो होनी ही चाहिए। तो ये कुछ अवस्थाएँ बनी तो ऐसे इंसान भी निसंदेह करोड़पति अरबपति बनते हैं, ये गारंटी है। अब बात करता हूँ तीसरे चिन्ह की। अब पाँचवें चिन्ह की बात करता हूँ, और कौन से चिन्ह बनते हैं। अब आपकी भाग्य रेखा यहाँ से चल रही है, एकदम क्लियर रूप से चल रही है सैटर्न तक, और यहीं पर बनने वाला एक बहुत ही बढ़िया स्क्वायर, बहुत बढ़िया। और इस माइंड रेखा और हार्ट लाइन के बीच में, ये माइंड रेखा होगा, ये आपकी हार्ट लाइन, इस बीच में प्रबल बनने वाला स्क्वायर। और देखो इसकी आकृति कैसे होगी, मैं आपको दिखाता हूँ। ये आपकी फेट लाइन है और यहाँ पर से ऐसे कोई स्क्वायर बन जाए और हार्ट लाइन और माइंड रेखा और हार्ट लाइन के बीच में ऐसे इंसान इस एज में तो बहुत ही पैसा कमाते हैं और ऐसे इंसान के लाइफ में प्रॉपर्टी का सुख तो मिलना ही मिलना है, गारंटी है, ये गारंटी है। अब मैं बात करता हूँ एक योग के विषय में जो बहुत रेयरेस्ट है, और अगर आप किसी व्यूवर्स की हथेली पे ऐसे योग हैं तो ऐसे इंसान 100% लाइफ में बहुत पैसा कमाएँगे, बहुत ज़्यादा। वो योग बनती है कैसे, मैं दिखाता हूँ। आपकी ग्रहों में बहुत अच्छे स्ट्रेंथ हो, सारे ग्रह एकदम उभार लिए हो, एकदम उभार लिए हुए हो, और आपका ये क्षेत्र, ये जो राहु का क्षेत्र है, ये आपको गड्ढानुमा आकृति फील हो। अब इस पे एक साइंस भी है। साइंस क्या है कि अगर आपके चारों ग्रह आपकी बहुत ही अच्छी अवस्था में बैठे हो तो बीच में आपको गड्ढा प्रतीत होगा ही होगा।
और ये गड्ढे में, इस राहु के क्षेत्र में यहाँ पर से बनने वाली कुछ, मान लो इसी क्षेत्र में 10-12 प्रोग्रेस रेखाएँ बन गई या फिर 5 भी बन गई जो कि कंटिन्यू बेसिस पर है, और भाग्य रेखा सक्रिय रूप से एक्टिव आपकी लाइफ पे चल रही है, तो इस फेज में तकरीबन 22 से लेकर 55वें वर्ष तक में व्यक्ति बहुत पैसा कमाता है अपने लाइफ में, बहुत ज़्यादा। अब उसके साथ और कंडीशन क्या अप्लाई होंगी कि आपकी फिंगर दोषपूर्ण नहीं होनी चाहिए, आपकी बुद्ध फिंगर की लेंथ अच्छी होनी चाहिए, साथ साथ आपकी हथेली पर राजयोग कारक स्थिति बननी चाहिए, मतलब एकदम पतली होनी चाहिए, एकदम थिन होनी चाहिए आपकी पाम, अपना पाम छू तो एकदम गद्देदार फील हो। निसंदेह बहुत पैसा कमाते हैं अपनी लाइफ में। अब उसके बाद मैं बात करता हूँ और एक चिन्ह की, जो चिन्ह बनता है मैं दिखाता हूँ आपको, एक बहुत ही अच्छा चिन्ह जिसको मैं मानता हूँ आपके सूर्य माउंट पे बनने वाला ये बहुत बड़ा स्क्वायर। अगर सूर्य माउंट पे स्क्वायर बन रहा है किसी व्यक्ति की हथेली पर और सूर्य रेखा चल रही है साथ में और साथ साथ जुपिटर माउंट पे भी है, तो ऐसे व्यक्ति बत्तीसवें साल तक में अच्छा पैसा अपने जीवन में कमा लेते हैं, ये गारंटी है। अब एक योग और आता है जो कि बहुत रेयरेस्ट योग, वो भी मैं मानता हूँ, बुद्ध माउंट पे बनने वाला स्क्वायर, ये भी बहुत रेयरेस्ट है। अगर ये भी किसी की हथेली पे बन रहा है तो ऐसे लोग प्रबल बिजनेसमैन होते हैं, प्रबल बिजनेसमैन, और ऐसे लोग बिजनेस करके अपने लाइफ में बहुत ही ज़्यादा पैसा कमाते हैं। अब एक और चिन्ह की मैं बात करता हूँ आपको, आपके बुद्ध रेखा पे बनने वाला फिश साइन, ये भी बहुत रेयरेस्ट साइन है। बुद्ध रेखा ऐसे चल गई, यहीं पर से कुछ ऐसी आकृति अगर फिश की बन जाए, गारंटी बता रहा हूँ, ये तो बहुत मैंने भी एक दो ही स्थिति में देखी है ऐसी रेखाएँ। मैंने कैसे देखी है मैं आपको बताता हूँ, बस एक हथेली पर देखी है और वो बहुत बड़े डॉक्टर हैं और उनके पास खरबों की संपत्ति है फिलहाल के समय में। ये बुद्ध रेखा इनकी भाग, ऐसी इनकी भाग्य रेखा थी, बुद्ध रेखा यहाँ से चली थी और उसी बुद्ध रेखा पर ऐसे करके फिश की आकृति बनी हुई थी, एकदम कन्फर्म। वो वीडियो मैं, चूँकि उनकी अनुमति नहीं हुई थी, अब मैं कोशिश करूँगा कि मैं वो वीडियो अगर ऐसा कुछ और आता है हमारे पास हथेली, तो वो वीडियो मैं आप लोग के पास लाऊं। गारंटी कह रहा हूँ, बहुत पैसे लोग कमाते हैं अपनी लाइफ में, बहुत ज़्यादा। उसके बाद एक चिन्ह और होती है, मैं आपको बताऊं तो आपके शुक्र, आपका शुक्र वेल डेवलप्ड है, वेल डेवलप्ड। और उसके बाद ये शुक्र पे बनने वाले कुछ मणि की रेखाएं, ये बहुत ही अच्छी रेखाएँ मानी जाती हैं। और इसी मणि की रेखाओं के बीच में बहुत ही बनने वाला बड़ा सा स्क्वायर, बहुत धन दौलत संपत्ति देते हैं ऐसे स्क्वायर वाले व्यक्ति के जीवन में ईश्वर, बहुत ही ज़्यादा। अगर ऐसे स्क्वायर और ऐसी धन रेखा शुक्र के हथेली, मतलब शुक्र के पर्वत पे बन गई, गारंटी समझो कि हर एक तरह की लग्जरी का सुख, गाड़ी, वाहन, पैसे, महालक्ष्मी की असीम कृपा रहती है ऐसे जातकों पर।
तो ये कुछ चिन्ह के विषय में मैंने चर्चा किया। बाद बाकी मैं कोशिश करूंगा कि अब जो मैं बनाऊं तो रियलिस्टिक पाम लाऊं और उस पाम पे मैं दिखाऊं और अच्छे तरीके से समझाऊं और एक सक्सेसफुल व्यक्ति का पाम लाऊं जिनके पास उतने पैसे हैं कि क्या और कौन से ऐसे योग बनते हैं, ताकि आप लोग को समझने में परेशानी ना हो। अगर आपको ये हमारा वीडियो पसंद आया तो आप लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। और अगर आप मेरे से पर्सनली परामर्श लेना चाहते हैं या आपके हथेली पर कुछ ऐसे योग बन रहे हैं जो कि आपको कंफ्यूज कर रहे हैं, आपको समझने में परेशानी हो रही है कि क्या वो योग है कि नहीं, तो आप ज़रूर मेरे से संपर्क कर सकते हैं। हमारा WhatsApp number और कॉलिंग नंबर दोनों आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। धन्यवाद।